हेलो एवरीवन दोस्तों नमस्कार, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करते हैं आने वाली नई भर्ती को लेकर के, और दोस्तों यहाँ पर कौन कौन सी भर्ती आ रही है ये भी बात करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश में वैकेंसीज अचानक से बहुत सारी भर्ती आने वाली है, और आप देखेंगे डिपार्टमेंट दोस्तों यहाँ पर शिक्षक भर्ती को लेकर भी काफ़ी बवाल बचा हुआ है। और दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पर उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती भी आने वाली है। दोस्तों तीसरी बात यहाँ पर कि UPSSSC के थ्रू दोस्तों यहाँ पर लेखपाल की भर्ती आने वाली है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ए एन एम की भर्ती आने वाली है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर I T I instructor की वैकेंसी आने वाली है। बहुत सारी भर्ती आने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप और एक एक वैकेंसी के बारे में दोस्तों बात करेंगे। यहाँ पर दोस्तों UPSSSC में लेखपाल की वैकेंसीज के बारे में बात करूँ तो लगभग यहाँ पर पाँच हज़ार पदों पर भर्ती आने वाली है, जो कि आपको पता चल चुका होगा। बहुत जगह ये आपको देखने को मिला होगा और ये अधियाचन जारी हो चुका है इसका, ठीक है, कर दिया गया है। बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा इसका। इसका दोस्तों यहाँ पर एएनएम की भर्ती की बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर, तो एएनएम की भर्ती भी दोस्तों यहाँ पर आने वाली है वैकेंसीज। और जितने भी साथी यहाँ पर या फिर जितने भी यहाँ पर जो बहनें हैं, जिन लोगों ने यहाँ पर एएनएम का कोर्स किया हुआ है, वो इंतज़ार कर रहे हैं जिसकी भर्ती UPSSSC के थ्रू निकाली जाएगी। तो उनके लिए भी यहाँ पे बहुत ही गुड न्यूज़ है। तो आप लोगों ने डिप्लोमा किया हुआ है तो डिप्लोमा करके या फिर नर्सिंग कोर्स किया हुआ है तो आप लोग आराम से एएनएम के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और इसमें फॉर्म भर सकते हैं। इसको दोस्तों यहाँ पर आईटीआई इंस्ट्रक्टर की वैकेंसीज भी आने वाली है, आ सकती है, पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है आने की। तो जितने लोगों लोगों ने यहाँ पर सीटीआई किया हुआ है या फिर जो टीचिंग कर रहे हैं, बीटेक डिप्लोमा है, उनके लिए भी यहाँ पर गुड न्यूज़ है। वो यहाँ पर आईटीआई इंस्ट्रक्टर के फॉर्म में आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, इंस्ट्रक्टर बनने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों गुड न्यूज़ है। UPSSSC के तो दोस्तों यहाँ पर ट्यूबवेल ऑपरेटर की वैकेंसीज की मांग की जा रही है, जो कि लगभग बारह हज़ार पद है, ठीक है, नहीं नौ हज़ार कुछ पद है, नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार के आसपास है। तो ट्यूबवेल ऑपरेटर की वैकेंसीज को लेकर के भी काफ़ी छात्रों में काफ़ी आक्रोश है कि आखिर वैकेंसीज क्यों नहीं आ रही है, पेंडिंग है। तो लगभग मानूँ तो मैं यहाँ पर आईटीआई के एक लाख के आसपास पद वैकेंट है, जिसको लेकर कई बार ज्ञापन भी दिया गया है, लेकिन उस ज्ञापन के बाद दोस्तों अभी तक वैकेंसीज का आश्वासन मिला है सिर्फ, बाकी कुछ ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी किया गया है। दोस्तों देखते हैं आने वाले टाइम में कौन कौन सी वैकेंसीज आती है फिलहाल, ठीक है। आईटीआई छात्रों के लिए यहाँ पर कितनी वैकेंसी आती है ये भी देखना होगा, और नॉन आईटीआई छात्रों के लिए कितनी वैकेंसी आती है। दोस्तों आपको पता है कि इसके अलावा UPSSSC के अलावा भी बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली है और कुछ आ चुकी है, ठीक है। तो आप लोग फॉर्म भरते फॉर्म भरते रहिए, फॉर्म का इंतजार कीजिए। और ग्रुप डी की वैकेंसीज की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए भी गुड न्यूज़ है, ग्रुप डी की वैकेंसीज भी आ रही है।